मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने भले ही कहा हो कि विपक्ष एक जुठ हो जाए तो लोग सभा चुनाव 2024 में बीजेपी 100 सीटों पर सिमठ जाएगी लेकिन विपक्ष में अभी ही फूट पड़ गई है और यह फूट नितीश कुमार के गड़बंदन में ही हुई है अगला प्रधान मंत्री कौन होगा इस मुद्दे पर बेहार यूपिये में मदभेद खुल कर सामने आ गया है बेहार कॉंग्रिस ने कहा है कि प्रधान मंत्री पद के अगले उमीदवार राहुल गांधी ही हुँगे लेकिन राश्य जंतादल ने इसे खारिश करते हुए कहा है कि नितीश कुमार ही सही उमीदवार हुँगे हम बताते हैं कि मामला क्या है और इसमें सियासत का पेच क्या है बिहार कॉंग्रिस प्रवक्ता असित नात तिवारी ने कहा कि राहुल गांधी ही विपक्ष के पीएम उमीदवार हुँगे उन्ही के नेतरत्व में महागडबंदन एक जुट होगा उन्होंने कहा कि सिर्फ राहुल गांधी ही प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी को टक कर दे सकते हैं लेकिन आरजेडी इस बात पर राजी नहीं है और उसने खुल कर इसका विरोध भी कर दिया है आरजेडी नेता मृतियुञे तिवारी ने कहा कि नितीश कुमार ही विपक्ष के सबसे योग पीम उमीदवार हो सकते हैं उन्होंने कहा कि नितीश कुमार का लंबा अनुभव है वे सभी विपक्षी दलों को एक जुट कर सकते हैं आरजेडी नेता ने आगे कहा कि नितीश PM मैटेरियल हैं वे सबसे भेतर PM उमीदवार हो सकते हैं मस्यदार बात यह है कि नितीश कुमार खुद इसके पहले कह चुके हैं कि उन्हें कुछ नहीं चाहिए और वे PM उमीदवार बनने की दौर में नहीं है दरसल ताजा मामली की शुरुआत बीते हफते पटना में CPIM Liberation के राष्ट्रिय सम्मिलन से हुई इस कारिक्षम में नितीश कुमार ने विपक्षी एकता पर जोर देते हुए कहा कि यदि सभी विपक्षी दल एक जुट हो जाएं तो BJP 100 सीटों पर सिमट कर रह जाएगी उन्होंने इसके साथ ये भी कहा कि उन्हें खुद कुछ नहीं चाहिए लेकिन इसी कारिक्षम में मौझूद RJD नेता और उपमुख्य मंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि कॉंग्रेस को ड्राइविंग सीट क्षेत्रिय दलों के लिए छोड़ देनी चाहिए उनके कहने का मतलब साफ था कि प्रिधान मंत्री उमिद्वार कॉंग्रेस नहीं क्षेत्रिय दल के किसी नेता को होना चाहिए हलंकि कॉंग्रेस इसे सहमत नहीं है और वह इसके पहले भी कई बार इसका संकेत दे चुकी है कॉंग्रेस अध्यक्ष मलेकारजुन खडगे ने नागालेंड में एक रैली में कहा कि लोगसभाचुनाव के बाद केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार आएगी राहुल गांधी उसका नेत्रत्व करेंगे कॉंग्रेस के वरिष्ठ नेता कमलनाद भी कह चुके हैं कि राहुल गांधी ही विपक्ष के पी-एम उमिदबार होंगे भारत जुड़ो यात्रा की काम्याबी के बाद कॉंग्रेस का होसला बुलंद है कॉंग्रेस महासचेव जैराम रमेश ने साफ कहा कि कॉंग्रेस के बगेर विपक्षी एक्ता की कल्पना नहीं की जा सकती उन्होंने ये भी कहा कि भारत जुड़ो यात्रा का मकसद कॉंग्रेस को मजबूत करना ही था उससे विपक्षी एक्ता भी मजबूत हुई है ये अलग बात है जो नितिष कुमार जी ने ब्यान दिया है उसका स्वागत करते हैं कि उन्होंने माना है कि भारत जोड़ो यात्रा का असर न केवल कॉंग्रेस पर हुआ है बलकि भारती राजनीती पर भी हुआ है यह भारती राज़नीती के लिए एक परिवर्तन का रीक्षन उन्होंने स्विकारा है और हम इसका स्वागत करते हैं और हम अपनी भूमी का हम अच्छी तरह से जानते हैं Congress ही एक मात्र ऐसी political party है जो BJP के साथ कहीं भी समझोता नहीं क्या है कोई भी विपक्ष की एकता Congress के बिना असफल होगा तो हम जानते हैं नितिश जी का बयान का हम स्वागत करते हैं